हुआ है और पोर्ट की जूरत जरूरी क्योंकि नट और पोल्ट ही जोडने का काम करता है नट और बोल्ट सब्सक्राश दिर क्या चाहा है co gar बनाना वाँ यह वहार को घाड़ी विजिन्स में o competition ना के बराबर है, या इसे चलने वाला बजन्ष और इस बिजन्स पी जरीए आप अच्छी कमाई कर सकते हैं, तो दोस्तों इस विडियो में जाने हम कैसे अतना खुद का nut or gold जब manufacturing बजन्स स्टार्ट कर सकते हैं, उसके लिए phone कौन से realmeutriazz की जरुट होगी फॉन कॉन से मसीन की जरूत होगी, हम मसीन कहां शुकरीच सकते हैं, हम कैसे माल प्यार कर सकते हैं, टूटल कितनी लागत आएगी और कितना मुनाफर कमा सकते हैं तो वडियो देखते हैं दोस्तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि इस बिजनेस को शुरू करने के लिए आपको 7-8 लाख रुके की जरूत होगी और इतने पैसों में आपको इस बिजनेस में लगने वारी सारी मसीन्स आजाएंगी साथ ही साथ आप अपने बिजनेस को अच्छे रुक से चला दी सकेंगे दोस्तो अगर आपके पास फाइनेंस की कमी है तो आप बैंक से लोन के लिए भी अपलाई कर सकते हैं और इसके लिए आप वर्किंग क्याक्टर लोन यानि ओवर्ड्राफ यह कैस्टेड फैसलिटी के अंतरगात अपाहिक कर सकते हैं आजकल गौर्वर्मेंट की मैनिफेक्ट्रिंग बिजनेस को काफी बढ़ावा दे रही है इसलिए सरकार दोरह चलाया जाराए यह उसनाओ के अंतरगात अफ़रोन के लिए भी अपलाई कर सकते हैं चलिए दोस्तों मुंझानके कि यह बिजनेस के लिए में कौन कौन से मसीन और राव मेटरियल दिरुट होगी दोस्तों nut bolt making business में यूज में लाया जाने वाला main raw materials 2 mm से लेकर 50 mm तक की mild steel rod या 2 mm से लेकर 50 mm तक की hexagonal mild steel rod है ये rod आपको steel, copper या aluminium की भी मिल सकती है बजा आदे इसके अलावा acid, lubricant और कुछ दूसरी conjonal item जैसे की चूना और लखड़ी की भूस्ती और कुछ packaging materials की जोरोत होती है जैसे जूट या plastic बोरियां इत्यादी को जी साइट के nut या bolt बनाने हो और साइट के हिसाब से आप steel या दूसरे rod का ओड़ उतर सकते हैं प्रोड़क्शन के हिसाब से rod खरीब सकते हैं चुकि nut और बोल्ट का यूज अलग-अलग machine को बनाने में building, गाड़ी, हवाई-जाज, railway इत्यादी में किया जाता है इसलिए इनकी quality के business धियान रख जाना बहुत जोड़ी है वैसे nut bolt making business में यूज में किया जाना वाला main raw material mild steel rod जिसे TM के technology के यूज के बनाए जाता है जिससे आपके द्वारा बनाएगा nut और बोल्ट की quality अच्छी होती है आपको market में लगने वाले size के nut और बोल्ट को बनाने के लिए raw material का stock अपने पास रखना होगा जैसे की 6 mm, 8 mm ये 10 mm के rod ये फिर जिस size का order आप लेते हैं उस size के हिसाब से raw material आपको खरीजने पड़े हैं दोस्तों इस business को start करने के लिए हमें कुछ machines की जरूत होती है जैसे की bolt बनाने के लिए हमें चाहिए double stroke cold head forging machine और head trimming machine और thread rolling machine और steel polishing barrel bolt बनाने के लिए main ये चाहर machine की जरूत होती है और वहीं nut making के लिए हमें machine चाहिए होती है automatic forming machine, lubricant or coolant pump के साथ और साथी साथ nut tapping machine दोस्तों bolt बनाने के लिए mainly double stroke charging machine की जरूत होती है ये machine single stroke या double stroke मार्केट में मिलती है जिसके जरी आप हर size के bolt बना सकते हैं जैसे की 3-4 inch या फिर आपको अगर screw भी बनाना हो जो बिना nut की यूज़ की जाते हैं तो आप इस machine के जरी screw भी बना सकते हैं आप bolt से मिलते जूलते product भी इस machine के जरी बना सकते हैं ये machine आपको बजार में semi automatic और fully automatic में मिल जाएगी इस machine में हमें जितनी मुटाई का bolt बनाना हो उस size के steel rod का एक सीरह इस machine में लगाना होता है और machine में उस size की setting कर देनी होती और machine खुद बखुद उस size के bolt बनाना शुरू कर देती दोस्तों इस machine के जरी आप 1 minute में 40-80 bolt बड़ी असानी से बना सकते हैं मार्केट में अलग-अलग capacity के machine से विलेबल है इसलिए जैसे machine की capacity होती है उसके हिसाब से उसका production होता है ठीक वैसे ही nut बनाने के लिए मेंली automatic nut forming machine की जुरत होती है जिसके जरीए आप steel के rod को nut forming machine के जरीए size के हिसाब से काट लिया जता है आपको जिस size का nut बनाना हो उस size के rod machine में लगा दें और फिर उसके हिसाब से machine में setting कर दें फिर ये machine उस size के हिसाब से nut बनाना शुरू कर देगी चलिए दोस्तों हम ठीक से समझते हैं कि हम nut और hold को manufacture कैसे कर सके steel rod के packet को head forming machine के सामने ऐसे सेट करना होता है कि यूँ को घूम सके और उसके एक सीरे को grinder की मदब से नुकीला बनाके head sorting machine में लगा दिया जाता है और उसके बाद machine production सुरू कर देती है और steel rod को cut कर उसे bolt का सिब्दे देती है और उसके बाद हमें केवल बने हुए bolt को अलग कर लेना होता है दोस्तों उसके बाद हमें बने हुए bolt को steel policy barrel में डालना होता है जिसमें हम बने हुए bolt के साथ लकड़ी के भुसी का यूज करते है जिससे की bolt में थोड़ी signing आ जाती है और वो देखने में अच्छी लगने लगती है उसके बाद हमें उस bolt को head trimming machine में डालना होता है जिसके जगे bolt का head यानि जो उपरी सीरा होता हो सेप में आ जाता है ये machine एक एक bolt के head को उसके actual सेप में ला देती है उसके बाद हमें सारे bolt को thread rolling machine में डालना होता है जिसके बाद वो machine उसके नीचे के सीरे को safe में ला देती है ताकि किसी बॉल्ट का कोई सीरा टेळा ना रह जा और वो बिल्कॉल safe में रह और उसकी quality भी बिल्कॉल अच्छी रह उसके बाद हम इस machine से निकले बोल्ट को जूट या रस्ती से बने बोरे या पैकक में पैक कर बेचने के लिए देते हैं हम इसी तरह दोस्तों अलग-अलग साइज के बोल्ट, स्क्रूव या और भी दूसरे फोड़क बना सकते हैं वहीं नट बनाने के लिए नट-फॉर्मिंग मसीन के दुवारा नट को उसके साइज में काट लूप इन के छेद या चूडियों को अच्छी सीफ देते हैं ताकि वो स्लिपना करें और इसके बाद इन सारे नट को स्टील पॉलिसी बैरल में डालके अच्छे से चमका लेते हैं और फिर इन्हें जूट या प्लास्टिक के बोरे में पैकर बेचने के लिए बेच देते हैं तो मसीन अब खरी देंगे ट्रेनिंगी अपो वहीं से मिलेगी साथ अपने एरिया के मार्केट में देखें कि मार्केट में इस तरके नट और बोल्ट की ज़्यादा डिमांड है और उसके हिसाब से अपने मसीन और रो मेट्रियल का सेलेक्शन करें और साथ आपके द्वारत त्यार अब नट और बोल्ट को मार्केट में भीचने के अलावा अलग अलग कंपनी से कॉंटेक्ट करने की कोशिस परें ताक कि आप वह अच्छा ओर्डर मिल सके और अब ज्यादा जनव मुनाफ़क हमासे झाल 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 झाल